अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cookwithrumakhan। आज मैं आप लोगों के लिए CHICKEN BREAD PATTIES बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, RAMAZAN SPECIAL है। IFTARI के वक्त हम इसे बना सकते हैं, दावत स्पेशल भी है। आप दावत के वक्त IFTARI में हम दावत देते हैं, रोज़ा खोलने की जब भी हम बना सकते हैं, जो बच्चों को बड़ों को सबको बहुत पसंद आने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे एक पैन लिया है मैंने, उसमें वन टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल की जगह आप बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे हाफ़ टेबल स्पून क्रश किया हुआ लहसुन है, उसे ऐड कर देंगे, बारीक चॉप किया हुआ। इसे सौटे कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए। फिर एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया था, उसे ऐड कर देंगे। प्याज को भी हम कुछ सेकंड के लिए सौटे करेंगे, उसका हमें कलर चेंज नहीं करना है, ना उसे गोल्डन फ्राई करना है। फिर यहाँ पे half table spoon green chilli है जिसे क्रश कर लिया था, उसे ऐड कर देंगे। फिर इसे भी हम भून लेंगे साथ में। फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे। फिर यहाँ पे बॉईल किया हुआ चिकन है जिसे मैंने रेशे रेशे कर लिया था, एक कप भर के था, उसे ऐड कर देंगे। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ में। कुछ अब यहाँ पे स्पाइसी मसाले ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून यहाँ पे क्रश किया हुआ ब्लैक पेपर है, काली मिर्च का पाउडर, और वन टेबल स्पून सफ़ेद मिर्च का पाउडर है, वाइट पेपर। हाफ टेबल स्पून यहाँ पे चिली फ्लेक्स है। चिली फ्लेक्स आप कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि मैंने ग्रीन चिली भी ऐड करी है इसमें। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। चिकन के साथ हम थोड़ी देर इसे पका लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे टू टेबल स्पून मैदा ऐड करूँगी। मैदे को हमें अच्छे से भून लेना है एक से दो मिनट के लिए। फ्लेम को मीडियम टू लो पे ही रखेंगे और मैदे को अच्छे से भून लेंगे। हाफ कप दूध लिया है, उसे ऐड कर देंगे इसमें। फ्लेम को मीडियम पे करेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स करते हुए पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। इसका एक अच्छा सा मिक्सचर तैयार करना है हमें चिकन का, क्रीमी सा। दो तीन मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। ये हमारी फिलिंग बनके रेडी हो गई। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये पैन से अलग होने लगा है, बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। इसे अब एक साइड निकाल के ठंडा कर लेंगे। फिर यहाँ पे मैंने वाइट ब्रेड लिए हैं जिसका साइड का हिस्सा है जो मैं निकाल दूँगी, साइड में कट कर लेंगे इसे।
इन किनारों को हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम ब्रेड क्रम बनाते हैं उसी में साथ में डाल के पीस लेंगे। अब इसे मैं बेलन की मदद से बेल लूँगी। हमें पैटीज़ बनाने के लिए एकदम फ्रेश और ताज़ा ब्रेड लेना है, बासी ब्रेड का यूज़ नहीं करना है, उससे पैटीज़ बनेंगी नहीं, जो फोल्ड करते वक्त टूट जाती है, इसलिए ताज़ा ब्रेड का ही इस्तेमाल करें। इस तरीके से हम बेल लेंगे। फिर उसके बाद मायोनीज़ हम इसके ऊपर लगाएंगे, पूरे ब्रेड में अच्छे से इसे फैला देंगे। और जो चिकन की फिलिंग हमने तैयार करी थी उसे अब बीच में रखेंगे। और इसे हम फोल्ड कर देंगे और चिपका देंगे। हाथों की मदद से अच्छे से प्रेस करेंगे थोड़ा हल्के हाथ से, और इसे सब तरफ से मैं इसे चिपका दूंगी। फिर उसके बाद मैंने यहाँ दो अंडे बीट किए थे, पहले अंडे में डिप करेंगे, फिर उसके बाद उसके ऊपर ब्रेड क्रम लगाएंगे। इस तरीके से मैं इसे बना के रेडी कर लूँगी। आप इसे वन वीक के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं और बाद में भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही आराम से चलता है ये। अब यहाँ पे तेल गरम करने के लिए रख दी थी मैं। तेल हमारा हल्का गर्म हो गया है। अब उसमें हम पेटीस ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा तेल को हमें गर्म नहीं करना है क्योंकि ब्रेड है, ज़्यादा खौलता हुआ तेल है, अगर उसमें ऐड करेंगे तो ऊपर से एकदम जल जाएगा। इसलिए तेल को हमें मीडियम ही गर्म करना है और फ्लेम को मीडियम टू हाई पे ही रखना है। यहाँ पे मैंने चार पेटीस इसमें ऐड किए, एक साथ सभी पेटीस नहीं ऐड करेंगे। अब उसका साइड चेंज कर देंगे। बहुत ही क्रिस्पी पैटीज़ बनके तैयार होती है और बहुत ही आसानी से। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। बाकी की बची हुई भी पेटीज़ मैं इसी तरह तर लूँगी। इसे भी मैं मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करूँगी। अब इसे निकाल लेंगे। चटनी के साथ या सॉस के साथ हम इसे सर्व करेंगे। CHICKEN BREAD PATTIES आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में बताइए। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें।
वीडियो को लाइक शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में बने बेल आइकन को प्रेस करें, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। Thank you for watching. मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।